हेलो बच्चों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं forest and their conservation chapter 18 class 7th। इसमें जो हम आज टॉपिक डिस्कस करेंगे interdependence of animals and plant, जो है कैसे एक दूसरे के ऊपर डिपेंड रहते हैं, ये सब चीज़ें हम पढ़ेंगे कि there is a lot of interdependence between the living organism. जो लिविंग ऑर्गेनिज्म Forest में रहते हैं, बेसिकली प्लांट और एनिमल्स, सब के सब एक दूसरे के ऊपर डिपेंड रहते हैं। प्लांट नीड, प्लांट को क्या चाहिए? सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए खाना बनाने के लिए। एनिमल्स क्या करते हैं, जब सांस जो है, जो गैस रिलीज करते हैं वो गैस होती है कार्बन डाइऑक्साइड। रेस्पिरेशन प्रोसेस के थ्रू प्लांट क्या करते हैं, उस जो एनिमल्स सी ओ टू रिलीज करते हैं या इंसेक्ट रिलीज करते हैं, बर्ड्स रिलीज करते हैं, उसको क्या करते हैं वो प्लांट यूज कर लेते हैं खाना बनाने के लिए। इसके अलावा प्लांट जो है वो डिपेंड है किसके ऊपर, एनिमल्स के ऊपर, इंसेक्ट के ऊपर और बर्ड्स के ऊपर पोलिनेशन के लिए। विदाउट पोलिनेशन जो है फ्लावरिंग प्लांट्स जो है वो can not form of seeds and hence can not be produce, वो प्रोड्यूस नहीं हो पाएँगे क्योंकि प्लांट इंसेक्ट क्या करते हैं, सीड्स को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने का काम करते हैं। इसी तरीके से plant also depend upon animals, animals के ऊपर भी डिपेंड है प्लांट। बर्ड है, रैट है, स्क्विरल है, ग्रेजिंग एनिमल्स है, जो क्या करते हैं एनिमल्स एक जगह से दूसरे जगह पर घास को ढूंढते रहते हैं खाने के लिए। और जो humans for dispersal of seed, ये सीड को डिस्पर्स करने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा जो काउ है, गोट्स है, वो भी क्या करते हैं, जो प्लांट क्या करते हैं ग्रीन होते हैं, तो जो प्लांट खाना बनाते हैं वो काउ और गोट उस खाने को खाते हैं। इसी प्रकार से कुछ एनिमल्स जो हैं, डॉग है, बियर है, ये भी प्लांट के ऊपर या स्मॉल एनिमल्स के ऊपर डिपेंड रहते हैं अपने खाने के लिए। इसके अलावा जो बर्ड है, बोरल एनिमल्स हैं, वो कहाँ पर रहते हैं, ट्रीज पे रहते हैं। प्लांट क्या करते हैं, उनको शेल्टर, उनको जगह देते हैं ताकि वो वहाँ पर रह सके। इसलिए हम बोल सकते हैं कि जो एनिमल्स हैं वो विदाउट प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाते या नहीं कर सकते। हम फूड चेन के बारे में बात करते हैं कि फूड चेन क्या होता है। एक सीक्वेंस होता है कि किसके द्वारा कौन खाया गया और उसको क्या एनर्जी मिली इकोसिस्टम से, क्या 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 न्यूट्रिशंस मिले, वो फूड चेन कहलाती है। Food chain show how living organism, कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है कैसे अपना खाना लेता है और कैसे वो जो न्यूट्रिएंट्स है या एनर्जी है एक जन से दूसरे जन तक जाती है।
यहाँ पर ये दिखाया गया है, इसके डायग्राम के माध्यम से हम समझ सकते हैं। ग्रास है, ग्रास कैसे हुई, सन क्या है, अल्टीमेट सोर्स है एनर्जी का। सन से जो लाइट की प्रेजेंस में ग्रीन प्लांट क्या करते हैं, अपना खाना बनाते हैं। तो उस खाने को किसने खाया, ग्रास होपर ने। ग्रास होपर को कौन खा रहा है, फ्रॉग खा रहा है। फ्रॉग को, फ्रॉग को कौन खा रहा है, स्नेक। तो ये क्या है, एनर्जी जो है वो स्नेक को किससे मिली एनर्जी, फ्रॉग से मिली, क्योंकि स्नेक ने किसको खाया, फ्रॉग को। फ्रॉग को एनर्जी कहाँ से मिली, ग्रास होपर से मिली। और ग्रास होपर को एनर्जी कहाँ से मिली बेटा, ग्रास से मिली। ठीक है, तो ऑटोट्रोप्स को हम प्रोड्यूसर भी बोल देते हैं। प्रोड्यूसर का मतलब क्या होता है कि जो कुछ प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, तो ग्रीन प्लांट क्या प्रोड्यूस करते हैं, घास देते हैं, है ना। वो कहाँ से प्रोड्यूस करते हैं, वो सनलाइट की प्रेजेंस में अपना खाना बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू, इसलिए उनको आप प्रोड्यूसर बोल देते हो, क्योंकि वो हमें कुछ प्रोड्यूस कर रहे हैं, हमें कुछ दे रहे हैं, इसलिए उनको आप ऑटोट्रोप्स भी बोल देते हो, क्योंकि वो अपना खाना अपने आप बनाते हैं। और प्राइमरी कंज्यूमर का वर्ड मीनिंग क्या है, प्राइमरी कंज्यूमर कि ऑटोट्रोप्स को या प्रोड्यूसर को जिसने खाया वो क्या कहलाएंगे, प्राइमरी कंज्यूमर। तो प्राइमरी कंज्यूमर कौन हो सकते हैं, हर्बीवोरस। हर्बीवोरस क्या होते हैं, जो हरी भरी घास या प्लांट प्रोडक्ट या प्लांट को खाते हैं, उनको क्या बोल देते हैं बेटा, हर्बीवोरस बोल देते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है सेकेंडरी कंज्यूमर। अब हर्बीवोरस को जिसने खाया वो क्या कहलाएंगे, सेकेंडरी कंज्यूमर। उसके अंदर आ जाते हैं कार्निवोरस, यानी ग्रास होपर क्या था, हर्बीवोरस है क्योंकि वो घास खा रहा है, तो ग्रास होपर को कौन खा रहा है, फ्रॉग खा रहा है, है ना। तो फ्रॉग क्या है, कार्निवोरस है। उसके बाद आता है टर्शरी कंज्यूमर। ठीक है, ग्रा फ्रॉग को जिसने खाया, यानी फ्रॉग को जो बड़े बड़े प्रीडेटर्स होते हैं उनको खाते हैं, तो वो किस में आ जाते हैं, टर्शरी कंज्यूमर में। तो स्नेक कौन है बेटा, टर्शरी कंज्यूमर है। उसके बाद वर्ड आता है डिकम्पोजर। डिकम्पोजर यानी बहुत सारे प्लांट और एनिमल्स क्या हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं जंगलों में, तो उनको जो है मिट्टी के अंदर मिलाने का काम कौन करता है, डिकम्पोजर करते हैं। तो प्रोड्यूसर ऑन the plant, तो जैसे बेटा जो घास है, घास भी क्या करती है, जब सूख जाती है तो वो मिट्टी में मिल जाते हैं, तो उनको मिट्टी के अंदर खाद के रूप में परिवर्तित करने का काम कौन कर देते हैं, डिकम्पोजर। जो बेस्ट डिकम्पोजर है वो कौन है, फंगी और बैक्टीरिया। ये क्या है, बेस्ट डिकम्पोजर का काम करते हैं। उसके बाद आता है फूड वेब। ये देखिए, ये फूड चेन दिखाई हुई है। फूड चेन का इंटरलिंक एक दूसरे के साथ क्या कहलाता है, फूड वेब। फूड वेब है ना, जरूरी नहीं है कि ये देखिए, ये एक छोटा सा डायग्राम आपको यहाँ पर दिखाया गया है। ये ग्रास है, ग्रास को ग्रास होपर ने खाया, फिर इसको किसने खाया, फ्रॉग ने। फ्रॉग को कौन खा रहा है, ईगल। इसके अलावा जो ये है ग्रास, घास है, इसको कौन खा रहा है, स्क्रिल खा रहे हैं। स्क्रिल को कौन खा जाते हैं, स्क्रियल को कौन खा रहा है इधर, ये देखिए आप इधर, तो इसको ये क्या है, और जो ये रैबिट है, रैबिट, रैबिट क्या खा रहा है, रैबिट क्या खा रहा है बेटा, ग्रास खा रहा है या फल फ्रूट खा रहे हैं। तो इन सब का क्या है, इंटरलिंक है एक दूसरे के साथ, ठीक है। तो वो किस, किसमें आ जाता है, फूड वेब में। फूड वेब यहाँ पे लिखा हुआ है interlinked with each other for the food chain. Food chain के अंदर जो इतना भी इंटरलिंक होता है ये फूड वेब, और ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है फूड चेन से। Plant are not only by the animals, सिर्फ जो घास है वो काओ, माइस या डियर ही नहीं खाते, उसको इंसेक्ट भी खाते हैं। ग्रास होपर को सिर्फ फ्रॉग ही नहीं खाते, स्नेक, ईगल या पिकॉक भी उनको खा जाते हैं, ठीक है। तो एक दूसरे के द्वारा जो खाए जाते हैं वो किस, क्या कहलाते हैं, फूड वेब के अंदर आते हैं, ठीक है। This is the example of food web. Okay, thank you.